इस भेड का शिकार एक भूखा भेडिया कर रहा है क्योंकि पहले वह खिडकी साफ कर रहा था जब उसने कार्याले में काम कर रहे स्वादिश्ट भेडों के जुंड को देखा इसलिए उसने वहाँ नौकरी के लिए आवेदन करने का फैसला किया और किसी तरह उसे नौकरी मिल गई भेडें उससे डर्ती थी क्योंकि वह एक भेडिया है वह अपने खाना बनाने का समान भी काम पर ले आया लेकिन एक बेवकूफ भेड ने वास्ताव में उससे दोस्ती करने की कोशिश की उसने उसे एक अलमारी दिखाई जिसमें बहुत सारे डिब्बे थे जो स्वादिश्ट भोजन निकले वह पहले तो हिचकी चाता है लेकिन अंतता इसे आजमाने का फैसला करता है आश्चर जनक रूप से ये अब तक का सबसे अच्छा भोजन निकला वह अपने लिए सभी संदिख्ध डिब्बे जमा कर लेता है और भेड खाने की अपनी योजना को भूल जाता है लेकिन एक दिन उससे पता चलता है कि अब और डिब्बे नहीं बचे है वह घबरा जाता है और हर दराज को खंगालता है लेकिन दुर्भाग्य से वह सब खा चुका होता है उसे फिर से भेड खाने की तलब होने लगती है इसलिए वह दफतर से भाग जाता है और अपने सहकर्मियों की सुरक्षा करने के लिए खुद को लिफ्ट में बंद कर लेता है लेकिन आखिरी क्षण में सभी भेडें अंदर आ जाती है भेडिया खुद को रोक नहीं पाता और देखता है कि सभी भेडें मौज मस्ती कर रही है इसलिए अंत में वह खुद को रोक नहीं पाया और उसे नौकरी से निकाल दिया गया जब वह अचानक खिड़की से देखता है और उसे एहसास होता है कि यह एक सपना था